आखिर बाबा साहेब पर क्या बोली सुपरस्टार रेखा, जिसे सुनकर जातिवादियों के उड़े होश। तो जय भीम दोस्तों, आप देख रहे हो the Buddhist words YouTube channel. तो दोस्तों, हमारी आपसे एक ही विनंती है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक कर दो और वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। और हां, अगर आप इस वीडियो को अंत तक नहीं देख सकते तो अभी वीडियो को छोड़ दे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, भानुरेखा गणेशन उर्फ रेखा एक भारतीय फिल्म अभिनेत्री हैं। रेखा ने कई हिंदी फिल्मों में बेहतरीन भूमिकाएं निभाईं। रेखा राज्यसभा सदस्य हैं। उन्हें मई 2012 में राष्ट्रपति के विशेष अधिकार द्वारा राज्यसभा के लिए नियुक्त किया गया था। 6 दिसंबर को उन्होंने बाबा साहेब आंबेडकर जी को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा, आज हम जितने भी फीमेल एक्ट्रेस आपको फिल्म में काम करते हुए दिखते हैं, वह सिर्फ बाबा साहेब अंबेडकर जी के लिखे संविधान की देन है। अगर उन्होंने महिलाओं के लिए कानून न बनाया होता तो आज फिल्म इंडस्ट्री में आपको महिलाएं कार्य करते हुए नहीं दिखती। आज हमारे भारत के संविधान के बदौलत महिलाएं हर मुकाम हासिल कर रही हैं। दोस्तों, रेखा जी के विचारों पे आपके क्या विचार है, हमें कमेंट में बताएं। और आपको बता दें, बाबा साहेब आंबेडकर जी ने महिलाओं के समृद्धि और समाज में समानता की प्रोत्साहना के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाए। उन्होंने समाज में स्त्री सशक्तिकरण के लिए आंबेडकरिटी महिला समाज स्थापित की, जिसका मुख्य उद्देश्य महिलाओं को शिक्षा, रोजगार और सामाजिक समानता प्रदान करना था। उन्होंने हिंदू सामाजिक सुधार समिति के साथ मिलकर शादी, तलाक और संपत्ति के क्षेत्र में महिलाओं के अधिकारों की सुरक्षा के लिए कानूनी सुधार किए। उनकी इस उदार दृष्टिकोण ने महिलाओं को समाज में उच्च स्थान प्राप्त करने में मदद की और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में प्रेरित किया। बाबा साहेब ने महिलाओं के अधिकारों के समर्थन में अपने जीवन भर के कार्यों के माध्यम से हमें एक उदाहरण प्रदान किया है और उनकी शिक्षाएं हमें आज भी महिलाओं के समृद्धि और समाज में समानता की दिशा में काम करने के लिए प्रेरित कर रही हैं। तभी भी कुछ पढ़ी लिखी महिलाएं आज भी कहती हैं, बाबा साहेब आंबेडकर ने महिलाओं के लिए क्या किया, और वो संविधान के विरोध में बातें करती है। हालांकि उन्होंने रोज बाबा साहेब आंबेडकर जी को नमन करते हुए संविधान का आदर करना चाहिए। दोस्तों, बाबा साहेब आंबेडकर जी ने शिक्षा को समाज में समर्थन और महत्वपूर्ण भूमिका देने में अपना जीवन समर्पित किया। उनका दृष्टिकोण शिक्षा को समाज में समानता और समृद्धि की कुंजी मानता था। बाबा साहेब ने शिक्षा को सिर्फ एक व्यक्ति की जिंदगी को बेहतर बनाने का साधन ही नहीं, बल्कि समाज को परिवर्तित करने का एक शक्तिशाली और सुरक्षित माध्यम भी माना।
उन्होंने जातिवाद और असमानता के खिलाफ खड़े होने के लिए शिक्षा को एक शक्तिशाली उपाय के रूप में देखा और समाज को जागरूक करने के लिए उसे एक महत्वपूर्ण और आवश्यक यंत्र माना। उन्होंने शिक्षा के माध्यम से व्यक्ति को आत्मनिर्भर बनाने का संदेश दिया और महिलाओं को भी शिक्षित होने का हक प्रदान किया। उनकी शिक्षा से जुड़ी पहली और प्रमुख उपलब्धि यह रही कि उन्होंने भारतीय संविधान को तैयार करने में अहम भूमिका निभाई और उसे सुनिश्चित किया कि शिक्षा हर वर्ग और जाति के लोगों के लिए समर्थनपूर्ण हो। बाबा साहेब आंबेडकर जी का यह संदेश हमें यह बताता है कि शिक्षा समाज के सुधार और समृद्धि की कुंजी है और हमें इसे समर्पित दृष्टिकोण से देखना चाहिए। तो दोस्तों, आपके इस विषय पर क्या विचार है, हमें कमेंट करके बताइए। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय भीम, जय भारत, धन्यवाद।